Hello guys, welcome to my channel. सबसे पहले गूगल क्रोम ओपन कीजिए। उसके बाद एड्रेस बॉक्स में राउटर के पीछे जो आईपी एड्रेस दिया है वो यहाँ पे एंटर करना है। उसके बाद आपको TP link का होम पेज दिखाई देगा। यहाँ पे आपको पासवर्ड टाइप करके लॉगिन पे क्लिक करना है। लॉगिन होने के बाद आपको यहाँ पे स्टेटस दिखाई देगा। उसके बाद राइट साइड पे वायरलेस ऑप्शन पे क्लिक करना है। नेक्स्ट वायरलेस सिक्योरिटी ऑप्शन पे क्लिक करें। आपको वायरलेस पासवर्ड दिखाई देगा। उसके सामने आपको अपने वाईफाई का नया पासवर्ड टाइप करना होगा। पासवर्ड टाइप करने के बाद स्क्रॉल डाउन कीजिए एंड सेव ऑप्शन पे क्लिक करें। इस प्रकार आप अपने TP link router का वाईफाई का पासवर्ड चेंज कर सकते हैं। तो आज का ये मेरा वीडियो आपको कैसा लगा ये कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बता देना, और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thanks for the watching.